तो गाइस स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे और आज हम बेब्लेड कस्टमाइजेशन के बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज के बारे में बात करने वाले हैं। अगर साफ साफ कहूँ तो बेब्लेड कस्टमाइजेशन में सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट के बारे में हम आज डिस्कशन करने वाले हैं, जो कि है बेब्लेड परफॉर्मेंस टिप्स गाइस। तो आज का वीडियो पूरा का पूरा बेब्लेड परफॉर्मेंस टिप्स पे होने वाला है। और आप सोच रहे रहेंगे यार अगर ये सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेब्लेड परफॉर्मेंस टिप्स जो है वो बेसिकली बेब्लेड के मूवमेंट को सेट करती है। तो मतलब अगर आपको एक डिफेंसिव बेब्लेड चाहिए तो आप रबर सेमी फ्लैट या रबर डिफेंस फ्लैट ऐसे परफॉर्मेंस टिप्स यूज करोगे। अगर आपको स्टैमिना चाहिए तो आप मेटल स्पाइक या फिर आप डब्ल्यू डी यूज करोगे। तो इससे बेब्लेड के मूवमेंट हम सेट कर सकते हैं। तो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है गाइस? तो इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट मैं आपको एक सेकेंड में बता देता हूं। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेब्लेड का मेटल व्हील गाइस, जिसको हम फ्यूजन व्हील भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये जो है वो सामने वाले बेब्लेड के कांटेक्ट में आता है। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है और इसके क्या टाइप्स है वो हम किसी अगले वीडियो में बात करेंगे, पर आज का जो वीडियो है वो हमारा बेब्लेड परफॉर्मेंस टिप्स के बारे में है। तो गाइज यहाँ पे आप जो देख सकते हो वो काफी गिने चुने परफॉर्मेंस टिप्स मैंने रखे हैं। वैसे देखा जाएगा तो बहुत सारे परफॉर्मेंस टिप्स है, मतलब 10, 15, 20 नहीं बट बहुत ज्यादा परफॉर्मेंस टिप्स है। और टकारा टोमी ने ये मेटल फाइट के टाइम पे कोई कसर नहीं छोड़ी थी, मतलब twin ball, flat ball, spike ball, फिर उसके बाद सेमी फ्लैट, फिर फ्लैट स्पाइक, ऐसे कर करके कर करके बहुत सारे कस्टमाइजेशंस उन्होंने बनाए थे। तो वो सब कुछ हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वो सारे जो परफॉर्मेंस टिप्स है ना वो इतने सारे वैलिड भी नहीं है, मतलब वो ठीक ठाक है, इतने खास परफॉर्मेंस टिप्स नहीं है। तो आज हम जो इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंस टिप्स है जो कंपिटिटिव कस्टमाइजेशंस में यूज होते हैं और कुछ ऐसे अलग परफॉर्मेंस टिप्स जो कुछ स्पेसिफिक पर्पस सर्व करते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस चलिए चालू करते हैं। आज हम अटैक टाइप से चालू करेंगे गाइस। तो अटैक टाइप्स में बेसिकली हमें दो वेरिएशंस देखने मिलते हैं। ये सबसे पहले तो मैं ये पूरा जो झमेला है वो हटा देता हूं इतने सारे परफॉर्मेंस टिप्स का। तो गाइस अटैक टाइप्स में हमें दो वेरिएशन देखने मिलते हैं। एक जो है वो है प्लास्टिक या मेटल का अटैक टाइप टिप्स और एक आप बोल सकते हो जो कि है रबर अटैक टाइप टिप्स। तो guys rubber attack type tips में हमारे पास आते हैं ये सारे चॉइसेस। तो ये हमारा सबसे क्लासिक रबर अटैक टाइप है जो है रबर फ्लैट, इसको हम आर एस आर एफ बोलते हैं, आर एफ रबर फ्लैट। तो ये बेसिकली बेब्लेड को एक सॉलिड ग्रिप देता है स्टेडियम पे, जिससे बेब्लेड एक मस्त वाला फ्लावर पैटर्न कर सकता है और सामने वाले बेब्लेड को नॉकआउट कर सकता है।
इसके ऊपर मतलब इससे ज़्यादा और एग्रेसिव पर बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टू कंट्रोल जो Performance Tip है, वो है राइट रबर फ्लैट। तो गाइज़ राइट रबर फ्लैट जो टिप है, वो हमें बहुत बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एग्रेसिव पैटर्न्स देती है, पर राइट रबर फ्लैट को कंट्रोल करना ये सबकी बस की बात नहीं है, क्योंकि इसका जो पैटर्न है, ये स्टार वाला, वो बेब्लेड को बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल बना देता है, जिसमें अगर आप थोड़ी सी भी फ्लावर पैटर्न के टाइम पे चूक करते हो मतलब लॉन्च के टाइम पे, टिल्ट लॉन्च या रश लॉन्च के टाइम पे, तो तभी आपका पूरा का पूरा बेब्लेड का जो संतुलन है वो खराब हो जाएगा और बेब्लेड सेल्फ के हो जाएगा। तो इसीलिए राइट रबर फ्लैट जो टिप है, राइट रबर फ्लैट, वो काफ़ी प्रोफेशनल लोग ही यूज़ करते हैं। इसके बाद गाइज़ हम प्लास्टिक टिप्स की ओर बढ़ते हैं, क्योंकि ये जो हम मैं बात कर रहा हूँ टिप्स के बारे में, ये एकदम कोर अटैक टाइप टिप्स है। तो इसके बाद प्लास्टिक में हमारे पास आता है गाइज़ ये एक और प्लास्टिक का स्टार पैटर्न टिप है, जो कि इसको एल एफ़ बोलते हैं, left flat L F, left flat. तो यहाँ पे ये स्पाइक जो है वो लेफ़्ट डायरेक्शन में है, और अगर आप यहाँ पे गौर से देखोगे तो ये राइट डायरेक्शन में है, तो ये एक डिफरेंस है। ऐसे एक रबर फ्लैट भी आता है, लेफ़्ट रबर फ्लैट, बट वो काफ़ी रेयर है, वो मेरे पास तो नहीं है। तो गाइज़ इसके बाद हमारे पास है होल फ्लैट। तो सॉरी ये होल फ्लैट नहीं है, ये खाली फ्लैट है। तो फ्लैट जो Performance Tip है वो भी थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। इसके आगे का जो टाइप है वो है एक्सट्रीम फ्लैट, वो तो यार भगवान करो कोई नहीं कंट्रोल कर सकता। और उसके आगे हमारे पास गीगा फ्लैट भी है और फिर जीसीएफ भी है, गीगा सर्कल फ्लैट, तो वो सब तो यार वो ज़ीरो जी स्टेडियम्स में काम आते हैं। यहाँ पे आप बीबी टेन में उसको यूज़ करोगे तो आपके मतलब आ, अभी क्या बोलूं वो मैं बोल नहीं सकता, जाम हो जाने हैं। <laughs> तो आप समझ गए रहेंगे, जिनको समझ गए रहेगा तो अच्छी बात है। तो गाइज़ अगर आपको प्लास्टिक टिप ही यूज़ करनी है, मतलब आप एकदम डिटरमिंड हो कि यार प्लास्टिक टिप ही यूज़ करनी है यार, नहीं हम रबर नहीं यूज़ करेंगे, तो गाइज़ एक ऑप्शन है जो कि है, कहाँ गया वो ऑप्शन, अभी दिखाता हूँ गाइज़, एक सेकंड, यहाँ पे ही था, एक होल फ्लैट का ऑप्शन आता है यहाँ पे, ये देखो। तो ये गाइज़ है होल फ्लैट। तो यहाँ पे क्या होता है यार, जो कांटेक्ट है स्टेडियम के साथ वो कम हो जाता है, तो जितना कांटेक्ट कम होगा उतना ही बेसिकली बेब्लेड का जो एग्रेसिवनेस है वो काफी कम हो जाता है। फिर इसके बाद आपको सेमी फ्लैट भी एक ऑप्शन है, पर सेमी फ्लैट मुझे पसंद नहीं है। मैंने एडिथ बेब्लेड का एक वीडियो देखा था जिसमें उन्होंने सेमी फ्लैट के बारे में काफी तारीफ की थी, बट ठीक है यार, सेमी फ्लैट इतना अच्छा नहीं है, मतलब वो एग्रेसिव पैटर्न्स नहीं देता।
तो गाइज़ इसके बाद चलिए बात करते हैं लास्ट टिप के बारे में, जो कि है मेटल फ्लैट तो गाइज़ ये मेरा पर्सनल फेवरेट है क्योंकि ये जो है, ये स्टैमिना कॉम्प्रोमाइज नहीं करता और बहुत ही अच्छा अटैक टाइप भी देता है। तो गाइज़ इसमें कैसे है कि अगर आपका फ़र्स्ट या सेकंड हिट नहीं लगेगा, जो कि रबर टिप्स में बहुत ही क्रूशियल है, और थर्ड और फोर्थ हिट भी अगर लग गया तो भी चल जाता है, क्योंकि तभी भी जो पावर है बेब्लेड की वो मेंटेन रहती है। इसके लिए मेटल फ्लैट एक्चुअली जो टॉप ब्लेडर्स रहते हैं ना मतलब जो टूर्नामेंट्स में जाते हैं, वो एक मेटल फ्लैट नहीं रखते, वो ऐसे पाँच पाँच छह छह मेटल फ्लैट्स रखते हैं अपने कस्टमाइजेशन बॉक्स में। तो गाइज़ इसके बाद बढ़ते हैं कुछ रबर डिफेंस टिप्स के पास। तो गाइज़ ये है आरएसएफ तो गाइज़ आरएसएफ की ताकत तो आप मेरे प्रीवियस कॉम्बो में देख चुके होंगे तो इसके लिए मैं इसके बारे में ज़्यादा बड़बड़ नहीं करता। और फिर ये एक है आरडीएफ तो आरडीएफ बेसिकली है राइट नहीं नहीं RDF is rubber defence flat तो गाइज़ नाम थोड़ा सा मेरा भी कच्चा है पर अब मुझे मालूम है सब चीज़ क्या करता है। तो यार रबर डिफेंस फ्लैट जो ये Performance Tip है ना, इसको हम फोकस में नहीं ला पा रहे। हाँ तो रबर डिफेंस फ्लैट जो ये Performance Tip है, थोड़ा सा गंदा है मेरा। हाँ अच्छा ठीक हो गया। टिप तो गाइज़ ये जो टिप है वो बेसिकली कोई भी defensive customise pure defence customization में काम करता है। इसमें क्या होता है कि अगर बेब्लेड का आ, मतलब बेब्लेड थोड़ा सा रिच पे चला गया तो ये जो साइड का लिप है ये ये कांटेक्ट में आ जाता है और बेब्लेड एक राउंड एग्रेसिव पैटर्न करके जो अपोजिशन बेब्लेड है उसको नॉकआउट कर सकता है गाइस तो ये एक्चुअली स्पेशलिटी है जो बहुत कम लोगों को मालूम है ये टिप के बारे में। तो गाइज़ इसके बाद हमारे पास एक बहुत ही ज़बरदस्त टिप है जिसके बारे में मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा, वो है कोट शार्प। तो गाइज़ कोट शार्प में बेसिकली स्टैमिना भी है और इसमें अटैक भी है, बट इसकी जो सबसे खास बात है ना, जो है इसकी हाइट। तो कोट शार्प को अगर आप 230 के साथ पेयर कर लेते हो ना तो खत्म है सीन, कोई आप तक पहुँच नहीं पाएगा हाइट में। उसके बाद गाइस हमारे पास और ऐसे बहुत सारे टाइप्स है, जैसे कि आप देख सकते हो। देखो मैं आपको एक और चीज दिखाता हूँ, ये देखो, ये है फ्लैट बॉल। तो गाइस फ्लैट बॉल मतलब क्या है कि यहाँ पे आउटर लिप है वो फ्लैट है और बीच में एक बॉल है, तो इसका कोई मतलब नहीं है, ये मतलब पागल ही यूज कर सकते हैं। फिर हमारे पास है वाइड बॉल। तो guys wide ball basically Leon का टिप था और रॉक जराफा, बहुत सारे बेब्लेड्स में आया है ये वाइड बॉल। इसके बाद हमारे पास है गाइस ये देखो, ये है ई एस Performance Tip. तो ये बेसिकली बेरिंग का छोटा भाई है। और ऐसे हमारे पास इटरनल शार्प, जो मतलब शार्प Performance Tip रहती है, जो अभी ये देखो ये सैजिटेरियो की शार्प Performance Tip है, इसका अपग्रेड है इटरनल शार्प। वैसे कि हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हो डब्ल्यू डी है, तो डब्ल्यू डी का बेसिक अपग्रेड है ई डब्ल्यू डी, जो कि बोल सकते हो आप इटरनल W D is white defence eternal white defence या फिर हमारे पास डब्ल्यू स्क्वायर डी भी होता है बट ये बहुत ही घटिया टिप है तो इसके लिए मैं इसके बारे में बात नहीं करूँगा। फिर गाइज़ और ऐसे होता है कि आप देख सकते हो ये है डी एस डिफेंस शार्प और फिर हमारे पास आता है यार ईडीएस कहा गया, ये देखो। गाइज़ ये है ईडीएस इटरनल डिफेंस शार्प तो ये टकारा टॉमी का एक आप बोल सकते हो स्टाइल था तभी मतलब एक बेसिक टिप बनाओ और फिर उसका अपग्रेड डालो। बट वो सब में नहीं होता था गाइस फिर उसके बाद यार मेरे पास एक्चुअल रबर शार्प नहीं है बट यही ऐसे ही होता है रबर शार्प यार। ये एचएमएस का वेवलेट है बट हाँ रबर शार्प ऐसे ही दिखता है। तो गाइज़ ये है रबर शार्प फिर गाइज़ आते हैं मेटल में मेटल स्पाइक है यार, बहुत ही लो रेजिस्टेंस मतलब आप जब समझोगे ना यार मेटल है तो मेटल स्टेडियम पे बिल्कुल भी पकड़ नहीं बनाएगा। तो वो स्टैमिना बहुत देगा, पर उसको जरा सा भी टच होते ही बेब्लेड चारों खाने चित और दिल्ली पहुँच जाएगा उसके बाद। तो गाइज़ इसीलिए ये इतना अच्छा टिप नहीं होता। फिर और गिमिक टिप्स है ये देखो यार ट्विन बॉल मतलब बॉल के ऊपर एक छोटा सा बॉल तो ये सब चीज़ें मायने नहीं रखती। तो गाइज़ अभी एक फाइनल मोड चेंजिंग के बारे में बात करेंगे। तो गाइज़ मोड चेंजिंग यहाँ पे है ये एच एफ़ स्लैश एस तो यहाँ पे ये आ, ये स्पाइक टिप में है। फिर अगर आप इसको ऐसे ऊपर खींच के घुमाओगे टिप को तो ये आप देख सकते हो ये फ्लैट टिप में आ जाता है। तो गाइज़ ऐसे भी टिप्स आते हैं। और फाइनली गाइज़ मैं फोर टिप्स के बारे में बात करूँगा Performance Tip के बारे में। एफ़ एस बहुत ही घटिया। बट हाँ सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे डिपेंड करता है। एक बार बेब्लेड का स्पिन कम हो गया कि इसका जो स्पाइक है वो बाहर आ जाएगा। तो ये अटैक और स्टेमिना में स्विच करता है। बहुत ही भयंकर bearing drive guys bearing drive के बारे में जितने भी बोलेंगे बहुत ही कम है, क्योंकि ये बेसिकली स्टेमिना को एक अलग ही ऊंचाई पे पहुँचा देता है। और गाइस फाइनली आज का लास्ट टिप के बारे में जो हम बात करेंगे गाइस वो है डेल्टा ड्राइव तो डेल्टा ड्राइव में बेसिकली तीन मोड्स है अटैक डिफेंस और स्टेमिना तीनों करता है बट कुछ भी अच्छे से नहीं करता। तो गाइज़ ये सब चीज़ें कभी कस्टमाइजेशन में यूज़ नहीं होती, ये खाली शो ऑफ़ के लिए ही है। तो गाइज़ ओवरऑल ऐसे आज का वीडियो था टिप्स के बारे में। टिप्स बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज़ क्योंकि Performance Tip से ही बेब्लेड का जो पैटर्न है मूवमेंट का वो डिसाइड होता है। पर ये जैसे कि मैंने कहा, अभी भी कहूँगा सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है। फ़र्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है मेटल व्हील्स और अगर आपको मेटल व्हील्स के बारे में जानना है तो यार वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो वैसे मैं आपको मेटल व्हील्स के बारे में भी एजुकेट करूँगा। तो गाइज़ आज का बस इतना ही वीडियो था। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए take care guys and bye bye.